नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार, आप देख रहे हैं ComicsPitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, manoj chitra katha की इस शानदार स्टोरी को शुरू करते हैं, जिसका नाम है Vichitra judwa। आप देख सकते हैं इसका कवर पृष्ठ जो कि कुछ इस तरह का है। तो चलिए इसकी शानदार स्टोरी को हम शुरू करते हैं। सुंदर नगर के राजा शिव सिंह अपने कमरे में बेचैनी से टहल रहे थे। उनका दिल मारे उत्कंठा के जोर जोर से धड़क रहा था। हे ईश्वर, सब कुशल करना। आज विवाह के दस वर्षों बाद वो दिन आया है जब सुंदर नगर के इस राजमहल में किसी नन्हे मुन्ने की किलकारियों की आवाज़ गूंजेगी। राज्य की प्रजा को उनका भावी राजा और मुझे एक पुत्र, हाँ मेरा दिल कहता है कि लाजवंती की कोख से पुत्र ही जन्म लेगा। और ये खुशखबरी लेकर धाय माँ अभी आती तभी। महाराज की जय हो। महाराज के लिए मैं बहुत बड़ी खुशखबरी लाई हूँ। महारानी ने एक साथ दो सुंदर बालकों को जन्म दिया है। प्रभु तेरा लाख लाख धन्यवाद। धाय माँ, ये लोहार खुशखबरी लाने के लिए। महाराज की जय हो। राजकुमारों की लंबी आयु हो। राजा ने उसी क्षण महामंत्री केशवदत्त को बुलवाया। महामंत्री जी, मैं चाहता हूँ मेरे इस खुशी में पूरे राज्य की प्रजा सम्मिलित हो। ऐसा ही होगा महाराज। और उसी दिन शाम को ढम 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 समस्त नगरवासियों को महाराज शिव सिंह का शाही निमंत्रण। नगर के प्रत्येक खासो आम के लिए राजकुमारों के जन्म की खुशी में महाराज की तरफ से शाही भोजन में उपस्थित होने का अनुरोध है। वाह, मजा आ गया। शाही दावत, यम यम यम। भाई मैं तो कल शाही दावत में अवश्य जाऊंगा। मैं भी। ईश्वर राजकुमारों को लंबी आयु प्रदान करे। सरदार ने कहा था, राजमहल में होने वाले किसी भी खास एवं नई बात की सूचना तुरंत उसे दी जाए। तो क्या राजकुमारों के जन्म की सूचना भी खास है? अगले ही क्षण गंगुआ झबरा डाकू के अड्डे की ओर उड़ा जा रहा था। शीघ्र ही, क्या बात है गंगुआ? सरदार, मैं सच कह रहा हूँ, कल राजकुमारों के जन्म की खुशी में राजा की तरफ से शाही दावत भी दी जा रही है। अगर ये बात सच है तो मुझे तुरंत ही ये सूचना शीतल घाटी तक खुद ही पहुंचानी होगी। फिर दुराका, मैं किसी ज़रूरी काम से कल तक के लिए बाहर जा रहा हूँ, तब तक गिरोह का संचालन तुम करोगे। आप निश्चिंत होकर जाएं सरदार, मैं सब संभाल लूँगा। फिर उसी क्षण झबरा शीतल घाटी की ओर चल पड़ा। कई घंटों की लगातार यात्रा के बाद दूसरे दिन वो शीतल घाटी की एक विशाल गुफा में पहुंचा। उफ, कितनी भयानक जगह है, पता नहीं भैया यहाँ कैसे रहते हैं।
शीघ्र ही। अरे भैया तो साधना में लीन है, मुझे कुछ देर प्रतीक्षा करनी पड़ेगी। और थोड़ी देर बाद जब उस तांत्रिक की साधना भंग हुई, अरे शमशेर तुम? हाँ भैया, एक बुरी खबर है। क्या बकते हो शमशेर, तुम जानते हो भैरव सिंह के लिए कोई खबर बुरी नहीं, किंतु फिर भी तुम जो कहना चाहते हो कहो। भैया, सुंदरनगर राज्य के एक नहीं एक साथ दो उत्तराधिकारी पैदा हो चुके हैं और अब हमारी रही सही उम्मीदें। क्या? भैरव सिंह ने शमशेर की बात बीच में ही काट दी। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। हम सुंदरनगर के राजा हैं, सुंदरनगर हमारी रियासत है। ना उस पर पहले किसी का हक था, ना अब है, ना आगे किसी का होगा। किंतु भैया, यदि शीघ्र ही उन सपोलों का कुछ उपाय ना किया गया तो हम जिंदगी भर सुंदरनगर के राज सिंहासन का सपना ही देखते रहेंगे। नहीं, ऐसा कभी नहीं होगा। कहने के साथ ही भैरव सिंह उसी गुफा में एक तरफ रखे एक संदूक की ओर बढ़ा। संदूक से उसने एक डिब्बा निकाला और जैसे उसे खोला, <laughs> अगले ही क्षण, हुक्म मेरे मालिक, लगता है भैया ने तंत्र विद्या में काफी उन्नति कर ली है। गुलाम, तुम्हें अभी सुंदरनगर जाकर राजा शिव सिंह के दोनों नवजात शिशुओं को जिंदा उठाकर यहाँ लाना है। जो आज्ञा मालिक। गुलाम उसी समय सुंदरनगर की ओर उड़ चला। उधर सुंदरनगर में राजकुमारों के जन्म के सुअवसर पर खुशियां मनाई जा रही थी। राजा की तरफ से आयोजित शाही दावत में नगर सेठ और दरिद्र सब सम्मिलित थे। राजा शिव सिंह स्वयं अपने हाथों से भोजन कर चुके प्रत्येक गरीब को दान पुण्य कर रहे थे। राजकुमारों की लंबी उम्र हो, जबकि राजमहल के एक विशेष कक्ष में, मेरे बच्चों, तुमने मेरी कोख से जन्म लेकर मेरे गौरव की लाज रख ली है। आज मैं भी अपने आप को पूर्ण नारी कह सकती हूँ। हूँ तो मुझे इन दोनों बालकों को अपने मालिक के पास पहुँचाना है। फिर <laughs> कौन? अगले ही क्षण गुलाम ने झपट्टा मारकर रानी की बगल में लेटे दोनों राजकुमारों को उठा लिया। छोड़ दे दोस्त मेरे बच्चों को, छोड़, पकड़ो पकड़ो, वाह वाह। <laughs> रानी की चीख पुकार सुनकर तीन चार सैनिक और दो दासियां घबराई हुई जैसे ही दरवाजे तक पहुंची, अंदर का दृश्य देखकर एक पल के लिए सकते सी सकते की सी हालत में खड़ी रह गई। <laughs> और इसी बीच गुलाम दोनों राजकुमारों को उठाए दरवाजे से बाहर निकल गया। मूर्खों, खड़े खड़े एक दूसरे का मुंह क्या देख रहे हो? जाओ उसे पकड़ो और मेरे बच्चों को बचाओ। हाय।
और जब तक वे बाहर पहुँचे, वाओ वाओ, आए ये क्या? अरे वो तो राजकुमारों को लेकर ऊपर उड़ा जा रहा है। हाय, कोई मेरे लाल को बचाओ। और अगले ही पल गुलाम उन दोनों राजकुमारों को आकाश मार्ग से शीतल घाटी की ओर लिए जा रहा था और उसी आकाश की बुलंदियों में जादूगरनी वलीना एक विशालकाय गीत के रूप में विचरण कर रही थी। जैसे उसकी नज़र गुलाम पर पड़ी, अरे ये क्या, इतनी बड़ी बड़ी आँखें और साथ में कोमल मांस, आहा मजा आ गया। गीत रूपी जादूगरनी बलीना ने तुरंत हवा में एक कलाबाजी खाई और खचाक, आई वाओ वाओ। अचानक हुए इस हमले से गुलाम के हाथ से एक राजकुमार छूट गया और नीचे गिरता चला गया। ओह दुष्टा, ये तूने क्या किया? मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूँगा। <laughs> अपनी खैर मना, मैं पहले तेरी दूसरी आंख खाऊँगी, फिर इस लड़के का कोमल मांस। ओह, तो इसका मतलब है तू कोई मायावी शक्ति है, तो ले, बच सकती है तो बच। फू। लेकिन अगले ही पल जादूगरनी के मुँह से पानी की एक मोटी सी धार निकली। सू फू। अपने पहले आक्रमण को विफल होते देख गुलाम ने अपना विकराल मुँह खोला तो उसके मुँह से एक विचित्र सी शक्ति बाहर निकली और अगले ही पल खचाक, आई। ये तो गई काम से, किंतु अब मैं एक राजकुमार के बारे में अपने मालिक को क्या जवाब दूँगा। इसी तरह की सोच में डूबा गुलाम शीतल घाटी की ओर बढ़ चला। इधर बंजारों की एक टोली में बंजारों की टोली का सरदार हारून और उसकी बेगम पीर बाबा की दरगाह की ओर जाने की तैयारी कर रहे थे। हे पीर बाबा, तेरे फजल से आज मेरी बेगम की ज़िंदगी बची है और उसी की मन्नत को उतारने ये नाचिस तेरे दर पर आ रहा है, राह सुगम बनाना। हाँ पीर बाबा, वैसे तो तेरा करम है पर एक औलाद की कमी है। बेगम, अल्लाह ताला पर यकीन करो, वो सबकी सुनता है। हाँ, जिस दिन उसने मेरी फरियाद सुन ली, मैं एक सनील की चादर पीर बाबा की दरगाह पर चढ़ाऊंगी। हर शान तुम्हारी अल्लाह हूँ, अल्लाह हो। फिर थोड़ी ही देर बाद वो बंजारों की टोली चादर लेकर पीर बाबा की दरगाह की ओर चल पड़ी। लेकिन बंजारों की वो टोली अभी कुछ ही आगे बढ़ी थी कि तभी धप, वाओ, हाय अल्लाह, बच्चा, वाओ, अरे ये बच्चा आकाश से, हाँ शायद पीर बाबा ने तुम्हारी मन्नत कबूल कर इसे तुम्हें दिया है। प, प, पर अब कुछ सोचो नहीं बेगम, जल्दी से इसे अपने सीने से लगा लो, ये तुम्हारी ममता को तरस रहा है।
फिर साइदा बेगम ने उस बच्चे को उठाकर अपने सीने से लगा लिया। देखा कैसे चुप हो गया, जैसे तुम ही इसकी माँ हो। और एक बार फिर बंजारों की टोली दुगन्ने हर्षोल्लास के साथ पीर बाबा की दरगाह की ओर बढ़ चली। हर शान तुम्हारी अल्लाह हूँ, अल्लाह हो। इधर गुलाम ने तांत्रिक भैरव सिंह को जब एक ही राजकुमार को सौंपा तो वह चौंक पड़ा। ये क्या, ये तो एक ही है। शमशेर तो कहता था कि दो। मालिक, दूसरा आकाश में ही एक शैतानी शक्ति के अचानक आक्रमण करने के कारण मेरे हाथ से छूट गया। फिर गुलाम ने उसे गीत रूपी जादूगरनी और उसके अंत की घटना सुना दी। हम्म तो इसका मतलब एक राजकुमार आकाश से नीचे गिरकर मर गया। चलो ये भी ठीक ही हुआ भैया, अब इस सपोले को भी खत्म कर दो। नहीं, हम इसे मारेंगे नहीं, बल्कि किंतु भैया कहते हैं सपोले को दूध पिलाने से कभी भी वो अपने लिए खतरा बन सकता है। <laughs> खतरा, भैरव सिंह के लिए खतरा, ये सपोला खतरा। <laughs> इसमें हंसने की क्या बात है भैया, ये तो पुराने लोगों का कहना है। नहीं शमशेर, हम इस सपोले से ही इसके बाप को यानी राजा शिव सिंह को खत्म कराएंगे। हाँ, इसी से हमारा प्रतिशोध पूरा होगा। उस कमीने शिव सिंह की मौत का कारण उसका पुत्र ही बनेगा, तभी तो हमारे कलेजे को ठंडक पड़ेगी। शमशेर, तुम उस अपमान को भूल सकते हो जो उसने पिताजी से हमारा कराया था। उसी कमीने के कारण तो पिताजी ने अपने बड़े पुत्र यानी कि मेरा राज्य अभिषेक ना करके हमारे सौतेले भाई यानी शिव सिंह को सुंदरनगर का राजा बना दिया। तुम भूल सकते हो उस अपमान को, मैं नहीं। मैं शिव सिंह को कुत्ते से भी बदतर मौत मरने के लिए मजबूर कर दूंगा। चाहता तो मैं भी यही हूँ, किंतु भैया ज़रूरी तो नहीं कि आपकी ये योजना कामयाब ही होगी। शमशेर, मेरी योजना अवश्य कामयाब होगी, ये नहीं तो दूसरी। दूसरी? हाँ, तुम इस सपोलो को एक खतरनाक डाकू बनाओ और इसके मन में राजा शिव सिंह के खिलाफ इतनी नफरत पैदा करो कि ये उसके खून का प्यासा हो जाए, और यदि ये अपने बाप को ना मार सका तो हम इसे गिरफ्तार करवा देंगे। फिर राजा शिव सिंह इसे फांसी की सज़ा देगा और इस तरह हम एक बाप के हाथों उसके ही बेटे को मौत की सज़ा दिलवाकर अपना प्रतिशोध पूरा करेंगे। वाह भैया, मान गया, क्या शानदार योजना है आपकी। बाप के हाथों बेटे की मौत या बेटे के हाथों बाप की मौत, दोनों में से एक मौत निश्चित है। <laughs> ठीक है, अब तुम इस सपोले को ले जाकर एक ऐसा खतरनाक डाकू बनाओ जिसके नाम से इंसानियत भी कांप उठे। और हाँ, अब तुम यहाँ ना आना। क्यों? क्योंकि मैं महामाया की आराधना करने जा रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि आराधना पूर्ण होने तक कोई भी व्यवधान ना आए। तो क्या आराधना पूर्ण होने पर आप स्वयं मुझसे संपर्क करेंगे? हाँ, और अब तुम यहाँ से जाओ। फिर राजकुमार को लेकर शमशेर अपने चेहरे पर नकाब चढ़ाकर अपने अड्डे की ओर चल दिया। उसके जाने के बाद महामाया की आराधना प्रारंभ करने से पहले ये ज़रूरी है कि मैं यहाँ की सभी शैतानी शक्तियाँ समाप्त कर इस गुफा को पूर्णतया शुद्ध साफ कर लूँ। इसके लिए सबसे पहले मुझे इस गुलाम के अस्तित्व को समाप्त करना होगा। फिर भैरव सिंह ने महामाया की मूर्ति के सामने पड़ी थोड़ी सी भस्म उठाई और मन ही मन कोई मंत्र पढ़ा और भस्म गुलाम की ओर उछाल दी। आई! देखते ही देखते गुलाम एक छोटे से राख के ढेर में बदल गया। फिर भैरव सिंह ने गुफा में बिखरी सारी हड्डियां एकत्रित की और गुफा से दूर बहती एक नदी में बहा दी। फिर गुफा में गाय के गोबर का लेप किया। यदि मैं महामाया को प्रसन्न करने में सफल हो गया तो इस दुनिया में मुझसे ज़्यादा शक्तिशाली कोई दूसरा ना होगा। गुफा को पूर्णतः शुद्ध करने के बाद भैरव सिंह महामाया की आराधना में लीन हो गया। ओम महामाया शक्तिमम नाक्रें भताजय। और उधर सुंदर नगर के राजमहल में, स्वामी जैसे भी हो आप जल्द ही मेरे बच्चों को मेरे सामने लेकर आइए, वरना मैं रो रो कर अपनी जान दे दूंगी। हाय मेरे लाल। धीरज रखो प्रिय, मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ। पूरे राज्य के सैनिक उस विचित्र शक्ति के खोज में लगे हैं। सिर्फ कोशिश की नहीं, सिर्फ कोशिश ही नहीं स्वामी, आप उन्हें। अभी रानी अपनी बात पूरी भी नहीं कर पाई थी कि तभी महाराज की जय हो, महामंत्री आपसे मिलने की इजाज़त चाहते हैं, उन्हें यहीं भेज दो। आइए महामंत्री जी, राजकुमारों का कुछ पता चला? महाराज अभी तक तो नहीं, किंतु हमारे प्रयास अभी जारी हैं और महाराज से निवेदन है कि आजकल नगर में स्वामी मोलानचंद स्वामी मोलानंद जी आए हुए हैं। उनकी नगरवासियों में बहुत चर्चा है। सुना है वो त्रिकालदर्शी है। मेरे ख्याल से आपको उनसे मिलना चाहिए। हो सकता है उन्हीं के यहाँ तो हमारा कल्याण हो जाए। यदि ऐसी बात है तो हम इसी समय उनसे मिलने जाएंगे। आप तुरंत हमारे जाने की तैयारी कीजिए। स्वामी, मैं भी आपके साथ चलूँगी।
हाँ हाँ, क्यों नहीं। इस कहानी को यहीं समाप्त करते हैं। इसके आगे कहानी पढ़ेंगे इसके पार्ट टू में। तो मिलते हैं इसके दूसरे पार्ट में, तब तक के लिए बाय। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट ज़रूर कर देना। Thanks for watching my videos.